प्यारे नगरवासियों, इस समय पूरा देश और हमारा स्टेट भी पंजाब भी एक बहुत महामारी जिसे COVID-19 ये कॉरोना कहते हैं, उसके एक महा संकट से गुजर रहा है इस संकट में हम सबका फ़र्ज बनता है कि जिसको जो अपने ड्यूटी मिली है, वो अपनी ड्यूटी पूरी ततपरता से निडर होके इस मौके पे जरूर अपनी ड्यूटी निभाएं इसका में जो एहमियत पिलर्स हैं, वो हम स्वास्ते करमचारी और पुलिस के सिक्यूर्टी फोर्स के उपर सबसे आदा इसका बरंट आता है और हमारे को बहुत जरूरी है कि हम अपनी सर्विसेज इस महा दौर में मैंटेन कर पाएं, अपनी, चला पाएं उसकी तरफ से मैं डौक्टर शर्मा, श्रीमन हास्पिटल की तरफ से बताना चाहता हूँ कि इस महामारे के दौर में भी हम लोगों ने अपनी सारी सर्विसेज, हल्थ सुविदाएं, हर मरीज के लिए मुहाला कराई हूए है इस समय मरीज के लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि आदे लोग धर के वज़े से हम डौक्टर्स मरीज को नहीं अटेंड कर रहे हैं तो जो मरीज हैं उनके लिए स्वास्त सुविधा पाना बहुत मुश्किल है कोविट मरीज जो होते हैं वो तो एक सिविल हस्पताल या कोविट सेंटर चले जाते हैं लेकिन जो ज़्यादा दिक्कत आज की तारीक में उठानी पड़ रही है नोन कोविट मरीजों को उठानी पड़ रही है और उनकी दियान रखना एक हम हर देशवासी का फास बन जाता है कि हम उनका भी पूरा दियान रखें विकाज कोविट के सिवा भी बहुत बिमारिया हैं जिसके विए से लोग भुगतते हैं जान को भी गवाना पड़ता है उन सब के ध्यान में रखते हुए इस महौल को देखते हुए कोविट का थेट भी देखते हुए हमने अपनी सुविदाहें उसी हिसाब से मॉटिफाई की हुई है हम सारे पोटोकॉल्स जो भी पंजाब या हिंदुस्तान की सरकार धारित करती है हम उन सारे पोटोकॉल को बिस्टिकली फॉलो करते हुए अपनी सेवाएं शुरू से कंटीनिव करे जा रहे है और उसका नतीज़ा है कि आज की तारीक तक अभी तक हम कई सो हजार के से उपर मरीजों को अपनी सुविदाहें दे सके हैं आज की तारीक में हम लोग जो सबसे बड़ा चैलेंज करते हैं कि कोविद के मरीजों को अइडेंटिफाई करना उनको अपने स्थान पे टीटमेंट दिलाने के लिए मोटिवेट करके सरकार के पास सिविल हॉस्पिटल में पहुँचाना वो जो नौन कोविड मरीज हैं उनको हर हालत में अइडेंटिफाई करके उनको जो भी सुविदाएं हैं हाल्थ की हमारी तरफ से प्रवाइड कराना यह एक बहुत बड़ा चैलेंज है जिसको हम आज की तरीक है अभी तक सक्सेस्फुली Bhagwan की गरपासे आप लोगे सयोग से अभी तक हम निवा रहे हैं इसमें हम सारे मरीजों को आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन कोविड मरीज हो सकता है जो हो सकता है उसको हम सेप्रेड स्क्रीनिंग करते हैं जो नहीं हो सकता है, जो डाउटफुल है, उसके लिए हम प्रपर टेस्टिंग के रडवाइज करते हैं, और जो हमें कोविड में नहीं आता है, उसको हम सारी सुविधाय मोहिया कराते हैं, इस समय पे हमारे सारी OPDs, सारे Emergencies, सारे Operation Theaters पूरी तरह से functional हैं, किसी मरीज को हम को पूरी तरह से जोस को इलाज चाहिए, पूरा मोहिया करा रहे हैं, आपकी किरपा रही, आपका आशीरवाद रहा, वपरभू की किरपा रही, हम ये पूरी जंग जरूर लड़ पाएंगे, और सक्सिस्फुल हो पाएंगे, काम्याब हो पाएंगे. आशीरिकार, नमस्कार, आज दे महाल दे विच, COVID-19 दे महाल दे विच, जिडी महामारी फैली होई है, पूरे विचफ दे विच, औरे विच रहे के मैं तौनम दासरे हैंगे, असी शीरिमन हॉस्पिटल दे विच, किस तरह प्रिकॉशन्स लेके, किस तरह हजातना लेके, हॉस्पिटल चलाना भी जरूरी है, मरीजनों देखना भी जरूरी है, मरीजनों देखना भी जरूरी है, मरीजनों दे बचा, डॉक्टर दे बचा, किसना कितना जावे, किसना त्यान रख्या जावे, उस सारे है, सारे है, सारे हज़तों दसन जा रहे हैं, शीरिमन हॉस्प इस इपको कर दो ने स्कील में अच्ए भाइए गॉंट ठीपे क्या बंगिया धर इस तो बाद वर मना पना घ्र तो शुटन झानदा हॉस्पिटल जान तो बाद सब्सक्राइब करें अगली चेक पोस्ते और नूँ और फॉर्म दिखाना पेंदा है जिस्ते और चेक पोस्ते और फॉर्म चेक किता जानदा है कि बंदा कोई एरा गेरा वह गया जाक करा है अंदर से नहीं आ रहा है इस तो बाद अची एंदा नूँ इते वेटिंग हौज डिस्तेश मेंटेंग एतके होगा एन यसी एते खुले खुले लोकों नो खुले लोकों गते है इते नंबर डिता है आनता है एंदा है और नूबर का नजना जाज़ने हैं चिन्ज तो नूपर राश्चत ना पर विट्षय नेज़ हैगी है इस तो बाद इस पर अपनी इस्टेशन काउंटर पे स्क्रीनिंग मेंटें करता है सारे स्क्रीनिंग काउंटर पे उपर सारे याने बेसिक रिकमेंडीट पीपी जो गौर्मनमन रिकमेंडीट है इस इस लेबल पे उपाके रख दे हैं कि इस्टेंस मेंटेंग करने मासे अची टेंपरी इंतर्याम किते हैं तो दिख्यार ना कुछिया ना राश्ता लाया ना कि डिस्ट प्रॉफर मेंटेंग होगे ठरले सिस्टिफ लुगाई होई हैं ताकि प्रॉफर हो स्टिफ ते खड़िया कि इस तो बाद पेशन्ट नो जिस्टिफ ओपीडिज देवेच लोड हों भी है किया ओपीडिज ओपर अपर अपर नंबर किना जालदा आ रहे हैं तो पेशन्ट जिस्टिफ ओपीडिज मुवमेंट कर देगा इस तो बाद इस तो बाद इस तो बाद यह उन्नों देता है इस तरह समझे आरे सिगे टूटिगाटे देखिए अच्छा किता फाइल चेकिती में नंबर से किता उसको बाद यह उस्तरों गयरों नहीं बेंदेगा साथा सारा स्वित्ते हैं जिनने भी है लोग लेवल जे डीएज हाउस्कीपिंग जो भी है सब में सब मास्पाई हो देने कैप पाई हो दिया है बूर नारी हो मुवमेंट कर देने हैं हॉस्पिटल जांदर उसी बंदेरों विजाउड मास्पाः के मुवमेंट करना पीपीपाई हो दी है यह वो इंट्रेक्ट करता है उसी आप पेशन देख नहीं निक पूरी पूरी अपनी पीपीपा के पूरे से फेशील पाखे पेश्यू देख आता है बुरे पुरा थिया रहा आंदा है पुरा डिस्टेस मेंटेंग कर दिया हम थी तांकि कोई भी आसी इंफेक्शन नो ना होवे किसे नो, ना म्रीज नो होवे, ना डक्टर नो होवे, पुरे भी कॉशन इपनी है. जिस्था पेशेंट गया आजाए पुरे पुरा होड़ा सिस्टम सेनिटाइज होंदा है, निकल जानदा है उरह पुरा कुरा इनक्त पेशंट नों बलाए जानदा है हे डोग्सा में ए ओपडिजी बीच इस्टर फुरा सिस्टर पाकी मीजनों देख रहें हैं जब जातए में इस भी जबर्टाप्रारिया देपाटमेंट जो रड़ा आलता सवंडिय ए हैं इत्व पूरी जिधाता नाली कम किता जान दा है हर डेक्स लूपर हर स्काफ ने पूरी पीपी ऐस पर डिपॉर्मेट पाई जान दी कहिंगी है मесकं पाया है को सकुआ होदा है 아 तो किता यादा है उस तो developed विपिर करेंगे है कर देगे के सि कल याँ में याँ पाक को सब्सक्राइब है और तो धा सबक्थ मुझरमन कासना है कि यदा पिठेन है मजसी चांदा है उनों से कितना डील काते है अब ये वरीज है जो खांसी देना ला रहा है ठीक है उनों ओपिडिश द्धाना होने बता तो अपिडिश नहीं पेदिया और यसी जो राइजिंग खरांगे उनों फ्रू कॉर्नर पेचांगे फ्रू कॉर्नर प्रू कॉर्टर ने और बेकुल पीपी पाकी बैठे होएंने बैठे को उनों कुरी पीपी देना और चेक करांगे ताकि कोई उनों दिम्सम ऐसे हो जिसना अगर कोई इंफेक्शन दे हो तो इसलिए बने पख़ते हैं एक ही चौकार नेशल के डाफाफ रखां है बात से टाफानाच पटाफा सिंदे कि गुग त कर डाफोन थे बैसरेश्में मुद्पा सिंदे धायरे जा लिए नहीं चैनल लुटाथा है दुटा कि आपको अर्टक लिए नितरह अंढ़ना ना.. जी उस्येजंग थे सब्सक्राइब हो लिए अगा.. कर दिस्टेंस मेंटेंग करके पुरे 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 पेशंट त्यां रखे यहांदा है मरीज द पुरे त्यां रखे यहांदा है थ्यांस देशाए को है इसके संहाए इस प्रेंषी आन दीए मरीज पुरा मरीज स्क्रीन होंदा है है कोस्टिन को जुन दिन ने सारे स्टंप में ए मरते हैं टीले पुरे पुरे मासपारे काम किते आने जाना हैं पुरीज जिए पुरीजिए घाली होंदी है मुरीज बार जान दाए है पुरे पुरे बैट खाफ होंदी है अगला मुरीज अ लिता जान दाए I'm Professor Sudhan and I'm a heart surgeon and in spite of the circumstances we have started operating with all precautions and let's pray that it all goes well साथ रिकार जी में नारण डॉक्टर मंदीप है गाँ मैं अबर्जन्सी देन चार्ज है गाँ इस एक पार्ट है गाँ जिन्वे इसलेशन उनिट है गाँ यह बेसिकली नाइट प्रेशर रूम है गाँ अगाँ है साथी सारी स्क्रीणिंग बार अल्रेड़ी सिस्टम बार बेसिकली पॉड़ी नाउग्या गाँ श्रायाच्ट न इसहां उन नहीं नाच्ड प्रोटोकोल है गाँ जावे पेशिचट नसी। अट्रोड फिरूडल कर लेने वरी प्यादे को ज्यादा लोड यह प्यादी प्रोड़ेगाइगा कॉश्चिछ लॉन्द एगाँ कि जो बुदी प्रेशयर रोम हैंगा, उसे होते हैंगे, उन्हें सेंपल जड़ेगे, उन्हें लगदा हैंगा हैंगा जो बाद अनों असी शिफ्ट कर दिता जान दा जो भी गवर्मेंट दी वसिलिटी हैंगे, जो और यह गायद्लेंज जाइगी होसा आप दिना रहा हैंगे, सब्सक्टेड प्राहण प्रियुजंस बख बरग एवन फाइला, जो हमालिक 6-7 ऑम जो सब्सक्राइब। कोई बंदा बाहर हो कोई चीज लाएक अंदर नहीं जा सकता अंदर बाहर नहीं आ सकता एड इस इन इस इन चीज पूंदीया कि दियर फेंड्स मैं डॉक्टर राजीब भातिया एक नेफ्राउजिस्ट हूं जो शुरीमन होस्पिटल में मैं काम करता हूं जैसे आप सबको पता है आजकल कोरोना की महामारी पूरे दुनिया में फ्यादी होई है कोरोना जो एक इंफेक्शन होता है जो की हमारी इम्मुनिटी को कमजोर कर देता है सीधा हमारे लंग्स पे एफेक्ट करता है और नॉर्मली एक फ्लू टैप का इंफेक्शन है जो एक ह इसके अंदर जो mortality होती है यानि कि जो death होती है उन लोगों में ज्यादा होती है जिनके अंदर में या तो उन जिनकी age ज्यादा होती है या पर वो immunocompromise होते हैं या जिनके अंदर में कोई comorbid conditions होती है जैसे diabetes है, hypertension है, blood pressure है और किनी पेरिया है जो हम लोगों patient deal करते हैं, unfortunately उनके अंदर में सब कुछ होता है most of the patient में diabetes भी होती है, hypertension भी होता है और किनी पेरिजर होता है जिनको dialysis की जो रखपाती है तो एक के vulnerable population होती है, आगर इनको infection होता है तो इनको काफी ज़दा serious infection हो सकता है दूसरी मजबूरी ये होती है कि जो dialysis के patient है, उनको regular dialysis लेने पड़ती है क्योंकि अगर regular dialysis नहीं करी जाए तो patient की condition ख़ड़ाब हो जाती है तो उनके लिए जिन्दा रहने के लिए उनकी requirement है कि उनको हफते में जो से टीन वार hospital आना ही पड़ता है और उनको dialysis कराना ही पड़ती है dialysis पे जो हमारा center है, उसके अंदर में काफी space है क्योंकि जो आपने पता होगा कि corona के अंदर में कुछ precaution देने पड़ते हैं तो एक international guidelines है कि हमें किस तरीके से dialysis के patient को deal करना चाहिए किस से किस स्क्रीन करना चाहिए और कैसे precaution देने चाहिए कि patient में infection transfer नहीं हो उसका पहला step शुरू होता है घर से एक standard guidelines होती है जबी भी patient अपने घर से चलता है तो घर से inform करता है dialysis unit को कि उनको कोई खासी दुखाम बुखार तो नहीं है जिससे अगर उनको हो तो हम यहां पर prepare हो सकते हैं कि हमको उनके कैसे deal करना है second उनके जब step होता है कि लोगों को एक दूसे के पास पास ज़्यादा ना तो waiting area जो होते हैं वहां पे crowd ना हो इसलिए proper timing appointment के साथ में patient हमारे आते हैं और उनसे coordinate किया जाता है कि जब तक under proper spaces और planning नहीं हो जाए तो वह जातो अपने कार में stay कर सकते हैं single vehicle में या private vehicle में जायता रहा है उनको inspection होता है जो public transport से हैं वैसे भी burn है पर वैसे भी public transport use ना करें जिससे कि cross infection होने के चासर उनको नहीं हो उसके बाद जब वो आते हैं तो unit बिल्कुल clean कर होने के बाद बिल्कुल proper सब को तयारी होने के बाद में एक और एक एक करके पहले बाद तो entry पे ही उनके screening करी जाती है जिसमें से उनका temperature चेक होके देखा जाता है कि उनको किसी को temperature तो नहीं है किसी कोई symptom तो नहीं है अगर किसी patient को fever है या उनको सांस के दिकत है तो उनको एक dedicated area पे diagnosis करी जाती है चो कि main unit से अलग है और उस unit के अंदर में जितने भी हमारे staff होता है वो complete P.P.N.K करता है जिससे कि कोई cross infection होने के chance नहीं हो उनका infection किसी और को transfer नहीं हो जब तक कि ये प्रूब ना हो जाए कि उनको कोई corona या covid-19 का infection नहीं है second step में एक first screening होने के बार में जब patient आता है diagnosis unit के अंदर में उसकी second screening होती है जिसके अंदर में फिर से उनके सारे symptoms पर गएड़ा चेक करके और उनको फिर entry देते हैं जहां पे वो अपनी designated unit में और अपनी designated जो होते हैं बैठ पे जाके अराम चे लेटके अपनी dialysis कर लाते हैं जिससे की उनका protection भी हो सके और बहार से भी कोई infection उनके अंदर आता है वो भी प्रॉपर अपना complete पीपी जो भी उस area के designated पीपी है जो मास्क हैं, gloves हैं, caps हैं वो उनको प्रुदा precaution लेके उनको dialysis करते हैं कोई भी एंट्री बिना hand wash के साथ नहीं हो सकती उनको प्रॉपर या उनके अटेंडेंट डोनों को उनको किया जाता है और यह advice किया जाता है patient को क्योंकि उनको लगाता है मास्क लगा के रखना है तो कम से कम खाना खाये जिससे उनको मास्क उताने की जोड़त कम से कम प्रिकॉशन लेके और इसके एड़िट डिटे भी प्रिकॉशन पैले से चाहरा होते हैं जो कि डार्सेज जुड़त में उन्युवर्स्टर प्रिकॉशन के नाम से जाने जाते हैं जिनके इंदा proper hand wash और recurrent alcohol से अपने hand wash होता है वो एक अर्डि़ट डार्सेज जुड़त मे इराज करने की कोशिक करते हैं इसलिए इतने precaution हम लोग लेते हैं जिससे कि हमारे patient के अंदर में ये comfort रहे उनको ये विश्वास रहे कि वो बेतबर होके इस hospital में पूरे अपने विश्वास के साथ में की diagnosis करा सकते हैं कि यहां पे पूरे 100% precaution लिए जाते हैं जिससे किसी भ झाल